दोस्तों आज के मार्केट अपडेट के अंदर हम बात करेंगे Shiba Inu, sushi swap and जो भी आपके फेवरेट ऑल्ट कॉइन्स है उनके बारे में कि उनको लेके क्या अपडेट है, क्या नेक्स्ट मूवमेंट के अंदर रह सकता है। एंड साथ ही एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ आई है जो पॉजिटिव है पूरी Crypto Market के लिए, वो किस तरीके से मार्केट को इम्पैक्ट कर सकती है, क्या है वो न्यूज़, उसके बारे में हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। और साथ ही यहाँ पे शॉर्ट टर्म में बिटकॉइन का क्या प्राइस मूवमेंट रह सकता है, बुल फ्लैग बना रहा है, क्या ब्रेकआउट करता है तो नया ऑल टाइम हाई यहाँ पे लगाएगा, मतलब शॉर्ट टर्म वाला, वो भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो आज का मार्केट अपडेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अंत तक देखिएगा एंड चैनल पर पहली बार आओ तो definitely like share and subscribe आप चैनल को कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं बिटकॉइन के बारे में, उसके बाद फिर हम यहाँ पे मूव करेंगे ऑल्ट कॉइन्स के ऊपर, जहाँ पे आपको सुशी स्वैप, एक्सेस, एक्सीमिटी एंड माना सैंडबॉक्स जैसे कॉइन देखने को मिलेंगे जिनका आपको अपडेट चाहिए था। सबसे पहले यहाँ पे अगर हम बिटकॉइन का शॉर्ट टर्म अपडेट देखें तो क्लियरली हम देख सकते हैं, अगर हम वन आवर का टाइम फ्रेम देखें यहाँ पे, तो यहाँ पे एक बुल फ्लैग फॉर्म हो रहा है जो कि पहले भी इस तरीके का होता हमें देखा था। ये बेसिकली एक बुलिश पैटर्न होता है जिसके बाद प्राइस के अंदर एक बड़ा पंप हमें देखने को मिलता है। इस तरीके का होता है बुल फ्लैग, देख सकते हो आप यहाँ पे, जहाँ पे प्राइस इस चैनल के अंदर मूव करता है, then उसके बाद एक अपवर्ड मूवमेंट लेता है। तो बुल फ्लैग के हिसाब से हम यहाँ पे अगर देखें शॉर्ट टर्म में वन आवर के चार्ट के अंदर, तो प्राइस को किस हिसाब से मूव करना चाहिए, प्राइस अभी थोड़ा करेक्शन लेके इस लाइन पर आएगा लगभग यहाँ पे forty two thousand two hundred, forty two thousand five hundred dollar पे, then एक अपवर्ड मूवमेंट लेगा। अब यहाँ पे हम कैसे ट्रेड करके प्रॉफिट बना सकते हैं, तो यहाँ पे हमें वेट करना पड़ेगा कि प्राइस ये वाला लेवल ब्रेक करे, तो यहाँ पे कंफर्मेशन होगी कि हाँ यहाँ पर ब्रेकआउट दे दिया प्राइस ने बुल फ्लैग को, और नेक्स्ट टारगेट हमारा एक अच्छा रहने वाला है और ऊपर की साइड बड़ा मूवमेंट आने वाला है। तो हमारा यहाँ पे कंफर्मेशन कब होगी, जब forty four thousand two hundred dollar हम ब्रेक करेंगे तब हमें कंफर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगी कि बुल फ्लैग पैटर्न वर्क कर रहा है और प्राइस जो है ऊपर की साइड मूव करेगा। तो मान लो कि यहाँ पे हमें कंफर्मेशन मिल गई, अब हमें यहाँ पे ट्रेड करना तो हम कैसे करेंगे, हम सिंपली अपना स्टॉप लॉस रखेंगे यहाँ पे, जहाँ पे हमें two point five nine percent का लॉस होगा, अपना टारगेट यहाँ पे रखेंगे जहाँ पे हमें five point three zero percent का प्रॉफिट होगा। इस हिसाब से हम इसके अंदर फ्यूचर ट्रेड यहाँ पे कर सकते हैं अगर आप चाहते हो, जहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। Forty four thousand two hundred dollar के ऊपर जब प्राइस जाए, वहाँ पे वन आवर की कैंडल बने, तो आप इस ब्रेकआउट के हिसाब से यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो, जहाँ पे टारगेट मेरे हिसाब से आप आराम से फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर तक का देख सकते हो। वहीं पे प्राइस जाके थोड़ा बहुत रिएक्शन लेगा। क्यों लेगा, क्योंकि एक तो यहाँ पे पुराना रेजिस्टेंस है फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर से लेके forty seven thousand five hundred dollar का जो रीज़न है ये, यहाँ पे प्राइस ज़्यादातर रिएक्शन लेगा अगर अपर मूवमेंट आता है। क्यों लेगा, क्योंकि एक तो यहाँ पे रेजिस्टेंस पुराना है ही, दूसरा यहाँ पे आप देखोगे अगर वीकली फिफ्टी एम ए यहाँ पे देखोगे फिफ्टी मूविंग एवरेज, तो वो भी लगभग इसी रीजन में आता है, यही forty seven thousand five hundred dollar के लेवल पे ही आपको देखने को मिलेगा। तो इस हिसाब से वो जो लेवल रहेगा वो हमारा रिएक्शन वाला लेवल रहेगा, ये टारगेट हमारा रहेगा फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर तक का अगर यहाँ पे ही ब्रेकआउट दे देता है। वहीं हम नेगेटिव इसको थोड़ा सा देखें, अगर बाई चांस ये बुल फ्लैग वर्क नहीं करता है, नीचे की साइड ब्रेकआउट कर जाता है, ये इस चैनल के अंदर मूव करने के बाद यहाँ ब्रेकआउट दे देता है कोई नेगेटिव चीज़ की वजह से, तो यहाँ पे हम forty one thousand five hundred dollar को एज अ सपोर्ट कंसीडर कर सकते हैं। बाकी अगर आपको दिखे कि यहाँ पे नीचे वाली ट्रेंड लाइन पर आके प्राइस सपोर्ट ले रहा है, ग्रीन कैंडल बना रहा है, तो यहाँ पे भी आप एक ट्रेड ओपन कर सकते हो और ऊपर वाली ट्रेंड लाइन तक अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो क्विक स्वेप करने के लिए।
तो ये स्ट्रेटजी है बिटकॉइन को शॉर्ट टर्म के लिए, यानी कि हम कह सकते हैं कि बिटकॉइन शॉर्ट टर्म में बुलिश दिख रहा है एंड बुलिश सिग्नल हमें बिटकॉइन के अंदर अभी मिला हुआ है कि एक अपवर्ड मूवमेंट आएगा, पहले एक करेक्शन लेगा देन एक अपवर्ड मूवमेंट आएगा। ये बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पे शो कर रहा है। उसके बाद हम यहाँ पे बिटकॉइन को थोड़ा लॉन्गर टाइम फ्रेम के अंदर देखते हैं। वन आवर का चार्ट मैंने ओपन कर लिया है। अभी तक हमें एक जल्दी यहाँ पे forty three thousand eight hundred dollar के ऊपर एक यहाँ पे पूरी डेली कैंडल बनती हुई नहीं दिखी है, जो कि हम कह सकते हैं थोड़ा सा कंसर्निंग है लॉन्ग टर्म के लिए। लेकिन अच्छी चीज़ क्या है, यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छी न्यूज़ आ चुकी है रशिया की तरफ से, जो कि पूरी फरवरी को हरा भरा कर सकती है यहाँ पे पूरी मार्केट को। वो न्यूज़ क्या है कि रशिया के अंदर एक यहाँ पे बेसिकली ड्राफ्ट बनाया गया है, जहाँ पे प्रेसिडेंट और वहाँ के जो भी रशिया का सेंट्रल बैंक था वो इन्वॉल्व है। उन्होंने क्या बोला है कि यहाँ पे एज अ डिजिटल करेंसी यहाँ पे रिकॉग्नाइज करा जाएगा और रेगुलेट करा जाएगा क्रिप्टो करेंसी को कंट्री के अंदर। एंड ये एज अ करेंसी यहाँ पे रेगुलेट करने वाले हैं, एज अ करेंसी एक्सेप्ट करने वाले हैं कंट्री के अंदर, ऐसा ड्राफ्ट के अंदर लिखा है। अभी तक वो ड्राफ्ट यहाँ पे पास नहीं हुआ है, वो एटीन फेब को होगा। अगर वहाँ पे कोई भी ऐसी चीज़ पास आउट होती है, वहाँ पे कोई भी ऐसा लॉ बन जाता है, एज अ रेगुलेशन आ जाती हैं क्रिप्टो के ऊपर, वहाँ पे एज अ करेंसी एक्सेप्ट करने लगते हैं, तो बहुत ही बड़ी न्यूज़ होगी पूरी मार्केट के लिए। वहाँ से पूरी मार्केट पॉजिटिव होती हुई हमें दिख सकती है। अगर मैं पर्सनल ओपिनियन अपना बताऊँ तो मुझे क्या लगता है कि एज अ करेंसी शायद एक्सेप्ट ना करें, वो लॉ शायद पास ना हो, एज एन एसेट एक्सेप्ट करना ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी बहुत वॉलेटाइल है। मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि इसके अंदर कुछ चेंजेस होंगे, एज एन एसेट रिकॉग्नाइज करा जाएगा रशिया के अंदर। एंड एज एन एसेट भी अगर रिकॉग्नाइज होता है तो वो भी बहुत पॉजिटिव न्यूज़ होगी, क्योंकि रशिया के अंदर आप सभी लोग जानते हो कि माइनिंग के मामले में टॉप थ्री के अंदर वो आता है एंड वहाँ का काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट रहता है मार्केट के अंदर। तो आप डेफिनेटली सोच सकते हो कितनी पॉजिटिव न्यूज़ ये रह सकती है जो हमें एटीन फेब तक मिलने वाली है। तो इसका आप थोड़ा अंदर इंतजार करिएगा, बाकी इसका जो भी अपडेट होगा मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट कर दूंगा। आप खुद सोच सकते हो जहाँ पे रशिया एक तरफ बैन करने को सोच रहा था वहाँ पर डंप आ गया था मार्केट के अंदर, अब यहाँ पे रिकॉग्नाइज करने को सोच रहा था तो डेफिनेटली वहाँ से मार्केट पंप भी कर सकती है। और यहाँ पे टारगेट तो मेरा ईजी टारगेट जो शॉर्ट टर्म वाला है वो यहाँ पे फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर तक का तो रह गई, जहाँ पे ब्रेकआउट देके यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हैं आराम से शॉर्ट टर्म ट्रेड करके बी टी सी के अंदर। बाकी यहाँ पे बात करें, ये तो बीटीसी का शॉर्ट टर्म अपडेट था, मैंने आपको बताया, कुछ न्यूज़ मैंने आपको बता दी जो लॉन्ग टर्म में भी अपडेट डाल सकती हैं। अगर ऐसा होता है एटीन फेब तक हमें पता चल जाएगा जो भी होगा। अगर न्यूज़ ये इंपैक्ट डालती है वहाँ पर तो डेफिनेटली मार्केट वहाँ से अच्छा मूवमेंट ले सकती है। और यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है मार्केट में आप देख सकते हो, जैसा कि यहाँ पे फिलहाल मार्केट इसके नीचे नहीं जाना चाहिए। अगर मार्केट को अपवर्ड मूवमेंट लेना है, ऊपर की साइड मूवमेंट लेना है, तो मार्केट को इस लेवल के नीचे नहीं जाना चाहिए, फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर का लेवल ये आप मान लो यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे अब हमारा फिफ्टी मूविंग एवरेज भी आ चुका है डेली का, जो कि forty two thousand five hundred dollar के आसपास देखने को मिलेगा। तो मार्केट को इसके ऊपर रहना चाहिए एंड यहाँ पे इस चैनल को मूव, इस चैनल के अंदर मूव करेगी जहाँ तक है बिटकॉइन, और उसके बाद अपवर्ड मूवमेंट लेगा। तो ये मूवमेंट एक्सपेक्टेड है मेरे हिसाब से बिटकॉइन के लिए कि अपवर्ड मूवमेंट कैसे लेगा। यहाँ पे ये जो चैनल बना हुआ है, यहाँ पे बुलिश फ्लैग पैटर्न, इसको ब्रेकआउट देगा एंड ऊपर की साइड हमें मूवमेंट देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आप ट्रेड कर सकते हो चाहो तो। अब यहाँ पे ये हो गया बिटकॉइन का अपडेट पूरा, हमने बिटकॉइन को समझ लिया। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और यहाँ पे हम समझ लेते हैं, बिटकॉइन डोमिनेंस भी इस हिसाब से मूव कर रहा है। बिटकॉइन डोमिनेंस ने ब्रेकआउट दे दिया है यहाँ पे, आप देख सकते हो मार्केट के अंदर क्लियरली ये जो रेजिस्टेंस था इसको ब्रेक कर दिया फिलहाल डोमिनेंस लेवल ने एंड अभी यहाँ पे रिटेस्ट कर रहा है। अगर डोमिनेंस रिटेस्ट करके दोबारा अपवर्ड मूवमेंट लेता है यहाँ पे तो बिटकॉइन के अंदर भी वही चीज़ हमें देखने को मिलेगी। बिटकॉइन थोड़ा करेक्शन लेगा देन अपवर्ड मूवमेंट लेगा, और ये थोड़ा और स्ट्रॉन्ग बनाता है इस बुलिश फ्लैग पैटर्न को, क्योंकि डोमिनेंस भी उसके साथ मूव करता है। तो यहाँ पे इतना तो तय मुझे दिख रहा है, मतलब मेरे हिसाब से जो मैंने एनालिसिस करा है कि शॉर्ट टर्म में एक करेक्शन लेके एकदम से एक पंप आ सकता है बिटकॉइन के अंदर, जहाँ पे आप प्रॉफिट बना सकते हो। अब यहाँ पे हम थोड़ा अगर इसको देखें कि लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, तो लोगों को भी आप देखोगे तो यहाँ पे न्यूज आप देख सकते हो अभी यहाँ पे ना ही लोग ग्रेडी हैं, ना ही लोग यहाँ पे आप बोल सकते हो फियर के अंदर है। 54% है फियर एंड ग्रीड इंडेक्स हम पिछले दिन का देखें और उसके हिसाब से थोड़ा बहुत करेक्शन भी आया। ये पिछले दिन का दिखाता है, अभी आज का जो है वो ये कल दिखाएगा। तो ये भी मेरे हिसाब से सही चल रहा है। यहाँ पे थोड़ा सा अगर ये ग्रेडी हो जाता है, यहाँ पे सिक्सटी सेवेंटी परसेंट पहुँच जाता है, तो वहाँ पे हम करेक्शन एक्सपेक्टेड करेंगे। देन यहाँ पे हम चलते हैं ऑल्ट कॉइन्स के ऊपर। ये तो बिटकॉइन का लेकर जो था जो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया, जहाँ पे मेरा पूरा एनालिसिस यही बोलता था कि बिटकॉइन के अंदर एक अपवर्ड मूवमेंट एक्सपेक्टेड है, जो कि यहाँ पे हमें डोमिनेंस भी दिखा रहा है एंड पूरी मार्केट के अंदर थोड़ा देखने को मिल रहा है कि एक नीचे सी करेक्शन लेके फिर अपवर्ड मूवमेंट हमें देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे बात करें अगर हम सुशी स्वैप की, सुशी स्वैप के लिए भी मैं छोटा सा अपडेट आपको देता हूँ। सेम वही मूवमेंट है, सुशी स्वैप इस लेवल पे आ सकता है। यहाँ पे बेस बना रहा है 4.5 के आसपास लमसम आप इसको बाय करते हो तो आपको ये अपवर्ड मूवमेंट दे सकता है। एंड यहाँ पे हम फाइव डॉलर तक प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, जहाँ पे हमें कितने परसेंट का प्रॉफिट होगा यहाँ पे देख सकते हो, लगभग दस परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा आराम से शॉर्ट टर्म में। कहाँ दस परसेंट आपको एक साल में मिलता है, यहाँ आपको कुछ ही दिनों में मिल जाएगा अगर ये इस तरीके से मूव करता है, मार्केट इस तरीके से मूव करती है जो मैंने आपको पिछले बताया। स्टॉप लॉस आप यहाँ पे 2.5 परसेंट का रख सकते हो अगर आप इसको बाय कर रहे हो। जस्ट यहाँ पे स्टॉप लॉस रख लेना 4.419 के आसपास अगर आप स्पॉट के अंदर एंट्री लेना चाहते हो सुशी स्वैप के अंदर। नेक्स्ट यहाँ पे हम आते हैं, ये तो सुशी स्वैप का हो गया शॉर्ट टर्म अपडेट। बाकी इसका टारगेट जो है लॉन्ग टर्म वाला वो एटलीस्ट अगर आपने बाय करा हुआ तो आप लॉस में तो सेल मत करिएगा। Six point three, six point eight dollar तक, एट, एट डॉलर के ऊपर भी जा सकता है आराम से, कोई इसका वो नहीं है, लॉन्ग टर्म में जा सकता है अगर आपने बाय करा हुआ है, क्योंकि थोड़ा बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है ये। नेक्स्ट यहाँ पे एक्सी इन्फिनिटी के ऊपर आ जाते हैं। एक्सी इन्फिनिटी ने यहाँ पे हमने देखा था कि यहाँ पे इसके अंदर बुलिश साइन बना था, वहाँ से अच्छा ब्रेकआउट दिया, प्रॉफिट दिया। उसके बाद अभी फिलहाल यहाँ पे थोड़ा करेक्शन ले रहा है। अगर आपको इसको बाय करने का देखना है 59 या 60 यूएसडीटी के आसपास ही बाइंग बनेगी, उसके ऊपर अभी बाइंग नहीं बनेगी मार्केट को देखते हुए। अभी बाय लेते हो तो थोड़ा रिस्की हो जाएगा। बाकी अगर आपने टारगेट यहाँ पे सेट करना है तो आप एटलीस्ट मैं कहूँगा कि ये लेवल तो देखिएगा, अगर आपने नीचे यहाँ पे बाय करा है तो 75 डॉलर तक का लेवल देखिएगा। स्टॉप लॉस अपने बाइंग के जस्ट ऊपर आप यूज़ कर सकते हो। और अगर यहाँ पे लॉन्ग टर्म या मिड टर्म की बात करें तो यहाँ पे 9300 डॉलर तो आराम से मेरे हिसाब से जाना चाहिए मिड टर्म में। लॉन्ग टर्म में तो definitely all time high one fifty two hundred dollar तक का आप सोच सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करें शिबा इनू के, शिबा इनू ने काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे वन डे का जो एक रेजिस्टेंस था उसको ब्रेकआउट डाउन यहाँ पे दिया था।
अभी यहाँ पे शिबा इनु के अंदर क्या देखने को मिल रहा है, ये तो लॉन्ग टर्म अपडेट है कि लॉन्ग टर्म में एक ब्रेकआउट डाउन यहाँ पे हमें देखने को मिला है, लेकिन शॉर्ट टर्म में हम शिबा इनु को देखें तो सेम वही बुल फ्लैग यहाँ पे फॉर्म कर रहा है जैसे बिटकॉइन के अंदर है, और बुल, बुल फ्लैग पैटर्न के हिसाब से प्राइस इस तरीके से मूव करेगा, नीचे आएगा, देन ऊपर की साइड ये मूवमेंट लेगा। कंफर्मेशन यहाँ पे मिलेगी जब ये लेवल को ब्रेक करेगा प्राइस, तो हमें यहाँ पे कंफर्मेशन मिल जाएगी कि प्राइस ऊपर मूव करने वाला है। तो अगर प्राइस इस लेवल को ब्रेक डाउन करता है और बिटकॉइन भी ब्रेक डाउन करता है तो आप यहाँ पे बाय करने का देख सकते हो शिबा इनु को, एंड यहाँ पे क्विक प्रॉफिट आप आराम से बना सकते हो, लगभग पाँच दस परसेंट का लेवल। यहाँ से कितना पंप करेगा किसी को अंदाजा नहीं है, बड़े पंप आ सकते हैं मतलब शिबा इनु के अंदर अगर इस तर, इस तरीके से ब्रेकआउट होता है जो मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी अगर आपको थोड़ा सेफ जाना है तो इस लेवल को आपको कंसीडर करना पड़ेगा, जो कि ये वाला लेवल है zero point zero zero zero, two eight six four के आसपास। यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा बाय करने के लिए अगर आपको थोड़ा सेफ खेलना है शिबा इनु के अंदर। बाकी आईएनआर के अंदर हम देखें तो वो लेवल ये बनेगा लगभग सेफ वाला लेवल जो है zero point zero zero two two seven two के आसपास वो लेवल बनेगा। बाकी ऊपर वाले लेवल को जैसा कि मैंने आपको बताया कि ऊपर वाले लेवल को ब्रेकआउट करता है तो सेम जैसे बिटकॉइन के अंदर ट्रेड बताया वैसे ही इसके अंदर भी बन सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे आ जाता है माना के ऊपर। माना का शॉर्ट टर्म अपडेट ले, माना इस टाइम रेजिस्टेंस के ऊपर है, यहाँ पर प्रॉफिट बुक करना ज़्यादा बेटर है। बाकी माना काफ़ी बुलिश है, उसको लेके काफ़ी न्यूज़ आ रही है, तो मैं ये कहूँगा अगर आपको बाय भी करना है तो आप वेट करो, एटलीस्ट 3.15 यूएसडीटी पे तो आपको देखना पड़ेगा शॉर्ट टर्म बाइंग के लिए, वो भी शॉर्ट टर्म वाली बाइंग। लॉन्ग टर्म में अभी बाइंग नहीं बनती, लॉन्ग टर्म में ऑलरेडी बहुत हाई आ चुका है माना कॉइन। नेक्स्ट यहाँ पे हम सैंडबॉक्स के ऊपर चलते हैं। सैंडबॉक्स की बात करें तो सैंडबॉक्स यहाँ पे मैंने बाइंग अपॉर्चुनिटी आपको बताई थी कल वाली वीडियो में, एंड यहाँ से अच्छा मूवमेंट ले लिया सैंडबॉक्स ने। दोबारा इसी लेवल पर आ रहा है, अगर आपको बाय करना है तो दोबारा से ये लेवल आपको मिलेगा 4.4 के आसपास बाइंग देख सकते हो आप चाहो तो सैंडबॉक्स की स्पॉट के अंदर। फ्यूचर ट्रेड में अभी सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ आपको। देन यहाँ पे आईसीपी के ऊपर आ जाते हैं। आईसीपी एक चैनल के अंदर यहाँ पे मूव कर रहा है एंड ये यहाँ पे सपोर्ट लेना चाहिए प्राइस को और ले भी रहा है। लगभग ये लेवल आईसीपी के लिए अच्छा रहेगा मेरे हिसाब से। अगर आपको आईसीपी को बाय करना है तो 22.70 के आसपास आप देख सकते हो बाय करने का, अगर चाहते हो तो, अगर आईसीपी को बाय करना है। सेलिंग अभी नहीं बनती है आईसीपी का टारगेट, एटलीस्ट अगर आप प्रॉफिट में हो आईसीपी से तो 24 तो रखिएगा, 28 तक आराम से टारगेट इसका जा सकता है जैसे ही मार्केट ऊपर मूव करेगी। अभी थोड़ी बहुत इसके अंदर वॉल्यूम नहीं आई है, हल्के हल्के आएगी जैसे जैसे इसको लेकर कोई न्यूज़ आती है या फिर कोई अपडेट आता है। बाकी लॉन्ग टर्म टारगेट एटलीस्ट मैं कहूँगा कि फोर्टी डॉलर के तो ऊपर रखना, लॉस में सेल मत करना एटलीस्ट इसको। लॉन्ग टर्म में आराम से फिफ्टी सिक्सटी डॉलर तो चले ही जाता है आईसीपी, इसका इतना एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर न्यूज़ नहीं भी आती है तो फिफ्टी डॉलर तक चला जाता है, इतनी एक्सपेक्टेशन है। तो ये पूरा अपडेट था आज की मार्केट का। यहाँ पे हमने सैंडबॉक्स डिस्कस करा और भी काफ़ी सारे यहाँ पे अपडेट लिए, जहाँ पे ऑल ओवर कहने का मतलब ये है कि एक ब्रेकआउट आने की संभावना है कि प्राइस थोड़ा करेक्शन आज रात तक लेके उसके बाद ये बुल फ्लैग को ब्रेकआउट दे ऊपर की साइड, जहाँ पे हम जब ब्रेकआउट देगा तब हम ट्रेड ले सकते हैं मार्केट के मूवमेंट के हिसाब से, जहाँ पे हम प्रॉफिट बना सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं कौन वीडियो में, तब तक के लिए जय।